The Prime Minister has said that 50 दिन में सब कुछ ठीक हो जाएगा। 50 दिन आ रहे हैं और सब कुछ ठीक नहीं हो रहा है। तो हम चाहते हैं कि प्रधानमंत्री देश को थोड़ा सा समझाएं, थोड़ी सी चीजें समझाएं। सबसे पहले 8 नवंबर के बाद कितना काला धन निकला है, कितना काला धन मिला है। दूसरी बात, देश को कितना इकोनॉमिक लॉस हुआ है, कितने लोगों के रोजगार गए, वो देश को बताएं। तीसरी बात, कितने लोगों ने डीमोनेटाइजेशन के कारण अपनी जान खोई, कितने लोगों की मृत्यु हुई और सरकार ने उन लोगों को कॉम्पनसेशन दिया है या नहीं, और अगर नहीं तो क्यों नहीं। ये डिसीजन जब प्रधानमंत्री ने लिया, उन्होंने किससे पूछ कर लिया, किन एक्सपर्ट से उन्होंने राय ली, उनके हमें नाम बता दें। और पांचवी बात, 8 नवंबर से 2 महीने पहले किन किन लोगों ने 25 लाख रुपए से ज्यादा बैंक में डिपॉजिट किया है, वो कौन लोग हैं, उनकी लिस्ट प्रधानमंत्री देश को दें। डीमोनेटाइजेशन के डिसीजन ने, जैसे मैंने कहा है, 50 परिवारों के लिए प्राइम मिनिस्टर ने ये यज्ञ की है, यज्ञ किया है। नुकसान गरीब लोगों का हुआ है, बलि गरीब लोगों की चढ़ाई गई है, किसानों की, मजदूरों की, छोटे दुकानदारों की, युवाओं की, इन सब ग्रुप्स को नुकसान हुआ है और इस नुकसान के लिए सरकार को इनको कॉम्पनसेशन देना चाहिए। तो कॉम्पनसेशन किस प्रकार से देना चाहिए, ये कांग्रेस पार्टी डिमांड कर रही है। सबसे पहले जो पैसा नरेंद्र मोदी जी ने बैंक्स में डलवाया है वो हिंदुस्तान के लोगों का पैसा है, वो हिंदुस्तान की सरकार का पैसा नहीं है, बैंक्स का पैसा नहीं है। तो जो लिमिट लगाई गई है 24,000 रुपए की, उस लिमिट को अब आप हटाइए, क्योंकि इस लिमिट से आप हिंदुस्तान की फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस छीन रहे हैं, हमारे लोगों की फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस आप छीन रहे हैं, उनकी फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस उनको आप वापस दीजिए। दूसरी बात, किसान को जबरदस्त चोट लगी है, किसान का आप कर्जा माफ कीजिए, और 20 परसेंट एमएसपी पे आप बोनस दीजिए, जो उनका अभी पिछले दो महीने में नुकसान हुआ है। बीपीएल परिवार की हर महिला को आप पच्चीस हजार रुपए दीजिए, उनके बैंक में, उनके अकाउंट में आप डालिए। मनरेगा के दिन और दिहाड़ी को आप दुगना कीजिए। और आखिरी बात, जो हमारे छोटे दुकानदार हैं जिनको जबरदस्त चोट लगी है, सेल्स टैक्स और इनकम टैक्स में उनको 50 परसेंट छूट दीजिए। तो ये हमारी मांगे हैं। प्रधानमंत्री जी को समझाना, प्रधानमंत्री जी को देश को बताना है कि इन्होंने ये जो हमारे लोगों को चोट मारी है, ये जो फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस है, आर्थिक इंडिपेंडेंस है, उन्होंने छीना है, इसका कारण क्या था। काले धन की बात की थी, उन्हें बताना है कि काला धन कितना आया। उन्होंने कहा था कि जो लोग स्विस बैंक अकाउंट्स रखे हैं उनके नाम निकालेंगे। स्विस सरकार ने नरेंद्र मोदी जी को लिस्ट दे रखी है सब लोगों की जिनके पास स्विस बैंक अकाउंट है। नरेंद्र मोदी जी ये भी जवाब दे दें कि वो लिस्ट लोकसभा में, राज्यसभा में कब रखेंगे। हम जानना चाहते हैं चोर कौन है, और ये भी समझा दें कि वो इन चोरों को बचा क्यों रहे हैं। आप सबको कांग्रेस फाउंडेशन डे की बहुत बहुत मुबारक। धन्यवाद।